सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों यह वीडियो बच्चों की एक सिरप के लिए मैं बना रहा हूं जिसका नाम promethazine syrup है। यह दवा का मूल नाम है, इसे दवा का कंपोजिशन भी कहते हैं। जब इस दवा को आप मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाते हैं तो ये आपको Phenergan syrup के नाम से मिल जाती है, जो इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है और Phenergan syrup Abbott health care limited द्वारा बनाई जाती है। Phenergan syrup आपको 60 ml तथा 100 ml की प्लास्टिक बोतल पैकिंग मिल जाती है और अगर इसके 100 ml बोतल की प्राइस की बात की जाए तो बत्तीस रुपये एम आर पी की यह बोतल आपको मिल जाएगी। दोस्तों जो सिरप है ज़रूरी नहीं कि आप बच्चों को ही दें, यह एडल्ट को या ओल्ड एज पेशेंट जो होते हैं जो किसी भी कारणवश टेबलेट नहीं ले पाते उन्हें ये सिरप डोज कैलकुलेट करके दी जा सकती है। Promethazine syrup first generation antihistaminic medicine है जिसे कई बार पेशेंट को देने पर ब्रीथिंग रिलेटेड समस्या भी उसे हो जाती है, तो इसी कारण से इस दवा को सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के सलाह पर ही पेशेंट को दी जाती है। इस वीडियो में हम ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी promethazine syrup जिसे हम Phenergan syrup के नाम से जानते जानेंगे, जिसमें हम जानेंगे किस किस बच्चे को यह दवा नहीं दी जा सकती, अगर बच्चे को दवा दी जाती है तो क्या सावधानी आपको रखनी होती है, कौन सी बीमारी में यह दवा दी जाती है, क्या साइड इफेक्ट इस दवा के होते हैं, और वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे promethazine syrup की डोज क्या रहती है, कितनी मात्रा में पेशेंट को दी जाती है। ये सभी बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को पूरा देखें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको promethazine syrup जिसे हम Phenergan syrup कहते हैं इसके बारे में मिल सके। साथ ही वीडियो को जरूर से लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मैं हूँ आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। promethazine syrup जिसे हम Phenergan syrup के नाम से जानते हैं, इसके बारे में कुछ भी जानकारी बताने से पहले मैं कुछ महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताना चाहूँगा, जिसमें सबसे पहला, यदि किसी बच्चे की उम्र दो वर्ष से छोटी है, जिसे हम इन्फेंट्स कहते हैं, न्यूबॉर्न बेबी कहते हैं, उन्हें promethazine syrup किसी भी सूरत में नहीं दी जाएगी। और यदि कोई व्यक्ति उस बच्चों को दे देता है तो उसे ब्रीथिंग रिलेटेड श्वास लेने की संबंधी समस्या हो सकती है और कई बार ये समस्या इतनी बढ़ जाती है कि बच्चे की डेथ भी हो सकती है। तो विशेष तौर से ध्यान रखें, दो साल से छोटे बच्चे को यह सिरप किसी भी सूरत में नहीं देनी। इसके अलावा यदि कोई बच्चा है जिसकी उम्र दो वर्ष है या दो वर्ष से ज़्यादा है तो उसको भी जब दवा देते हैं तो बहुत ही सावधानीपूर्वक जो डोज आपको डॉक्टर ने कैलकुलेट करके दिए उतनी ही मात्रा में दे, उससे ज़्यादा बिल्कुल मात्रा उससे नहीं दे। यदि आप भूल गए हैं तो बिल्कुल आप अपने केमिस्ट, अपने फार्मासिस्ट, साथ ही डॉक्टर को पूछ कर ही उसकी डोज दें। इसके अलावा यदि बच्चे को आप डॉक्टर को बता रहे हैं और आपको डॉक्टर ने promethazine syrup प्रिस्क्राइब की है तो अपने जो बच्चे की डिजीज़ हिस्ट्री है, जो medicine हिस्ट्री है, उसके बारे में ज़रूर से अपने डॉक्टर को बताएं, जिससे कि जो ये दवा है उसकी जो क्वांटिटी है वो एडजस्ट करके लिखी जा सके। जैसे यदि किसी बच्चे को ब्रीथिंग रिलेटेड समस्या है, साथ ही Asthma की उसको समस्या है, COPD की समस्या है, इसके अलावा स्लीप एपनिया जिसमें जब बच्चा सोता, नींद में सो रहा होता है उस समय उसको श्वास नहीं आती, इस प्रकार की समस्या, लंग से संबंधित समस्या, कोई एंटी साइकेट्रिक medicine चल रही हो, उसको सीजर्स या कन्वल्सन उसको हो रहे हो, लीवर संबंधी कोई डिजीज़ हो, यूरिन रिलेटेड कोई समस्या हो या कोई भी प्रकार की उसको दवाइयाँ चल रही हो, तो ये सभी जो बातें हैं अपने डॉक्टर को ज़रूर से बताएं, जिससे कि जो डोज है promethazine की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होने पर एडजस्ट करके लिख सके या इसकी जगह कोई दूसरी दवा लिखी जा सके। और जो ये सभी बीमारियां हैं इसमें सामान्य तौर से promethazine syrup पेशेंट को नहीं दी जाती है। ये बातें विशेष तौर से आप ध्यान रखें, जैसे कि आपके बच्चे को जान का खतरा नहीं बनेगा। Promethazine syrup की अगर स्ट्रेंथ की बात की जाए, कितनी स्ट्रेंथ इस सिरप में रहती है, तो 5 मिलीग्राम पर 5 ml की स्ट्रेंथ इसकी रहती है। मतलब जब आप एक टीस्पून promethazine syrup लेते हैं तो मतलब 5 मिलीग्राम की डोज आप अपने बच्चे को दे रहे हैं। ये जो डोज के सेक्शन में थोड़ी डिटेल बताऊंगा, इस तरह से इसकी स्ट्रेंथ अवेलेबल रहती है। वीडियो के आगे के पार्ट में हम जानते हैं promethazine syrup की क्या क्या यूज़ होते हैं, किन किन बीमारी में इसका प्रयोग किया जाता है। जैसा कि antihistaminic medicine है, तो जो इसका मुख्यतः प्रयोग है एलर्जिक रिएक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को या बच्चे को स्किन पर एलर्जी हो गई हो, जैसे स्किन पर रेडनेस होना, स्किन पर ब्लिस्टर हो जाना, खुजली चढ़ना, इसके अलावा हे फीवर की समस्या होना या किसी भी प्रकार की स्वेलिंग आ जाना, तो उस स्थिति में जो promethazine syrup है डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। इसके अलावा कई बार बच्चों को कोई medicine देते हैं जिसके साइड इफेक्ट के कारण भी एलर्जिक रिएक्शन हो जाती है, तब भी या कि आउटडोर गेम खेलने पर या कोई छोटे बड़े कीड़े के काटने पर भी कोई भी प्रकार की एलर्जी की रिएक्शन हो तो उस समय promethazine syrup दी जाती है। इसके अलावा इसका एक और महत्वपूर्ण यूज है वो है मोशन सिकनेस। मतलब बच्चे को या व्यक्ति को कार में, बस में या कोई भी व्हीकल में बैठने पर उसको नोजिया तक रहेगा, उसको वोमिटिंग हो सकती है, तो उस समय में भी ये जो promethazine syrup है, Phenergan syrup है, पेशेंट को दी जाती है। और किसी भी कारण से अगर नोजिया वोमिटिंग की शिकायत हो तब भी ये Phenergan syrup पेशेंट को दी जा सकती है। और promethazine syrup highly sedative property रखने के कारण इसको इंसोम्निया के ट्रीटमेंट में भी प्रयोग लेते हैं। मतलब बच्चों को जब नींद नहीं आती तो नींद में सुलाने के लिए इसको promethazine syrup दी जाती है और एक बार सिरप देने पर चार से छः घंटे तक बच्चा सोया हुआ रहता है। और इसके अलावा भी कुछ कंडीशन होती है जब बच्चे की M R I, C T scan या कोई भी ऐसी जांच करनी होती है जिसमें बच्चे का मूवमेंट नहीं होना होता, तो उस समय भी promethazine syrup डॉक्टर द्वारा बच्चे को दिया जाता है, जैसे कि वो कुछ समय के लिए सो जाए और जो पर्टिकुलर जांच है आराम से उसको की जा सके। इस तरह से भी इसका यूज़ लेते हैं। और हो सकता है जो मैंने यूज़ बताया इसके अलावा कई दूसरे बीमारी में इसका डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार प्रयोग ले। दोस्तों इसकी यूज़ को पूरी डिटेल में जानने के बाद अब बढ़ लेते हैं promethazine syrup जो Phenergan syrup है, इसके साइड इफेक्ट क्या क्या है। जो कॉमन साइड इफेक्ट बच्चों में देखे गए हैं उसमें बच्चों के गले में सूखापन रहेगा, नाक में सूखापन रहेगा, बार बार बच्चा नाक के हाथ लगाएगा, खुजली उसमें उसको होगी।
कॉन्स्टिपेशन बच्चे को हो सकता है। इसके अलावा ब्रीथिंग रिलेटेड कुछ समस्या बच्चे को रहना, बच्चे को बहुत ही ज़्यादा नींद आना, डिजीनेस रहना और पेशाब में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। ये कुछ समस्याएं बच्चों को हो या इसके अलावा भी कोई अनवांटेड अगर इफेक्ट आपको लगे तो तुरंत ही promethazine syrup, Phenergan syrup का सेवन बंद करें और अपने डॉक्टर से मिले, जैसे कि फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके और इसकी जो डोज है वो एडजस्ट करके लिखी जा सके या कोई दूसरी दवा इसकी जगह आपको दी जा सके। ये आप सावधानी जरूर से रखें। दोस्तों अब वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं promethazine syrup, जिसे हम Phenergan syrup के नाम से जानते हैं, इसकी डोज क्या है, कितनी मात्रा में डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। वैसे बच्चों में जो डोज कैलकुलेशन होती है मेडिसिन की, उनके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग होती है, जितना उनका बॉडी का वजन है उनके अकॉर्डिंग दवा कैलकुलेट करके दी जाती है। जो promethazine syrup की बॉडी वेट के अकॉर्डिंग डोज है वो 1 मिलीग्राम promethazine पर केजी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग दी जाती है। यदि कोई बच्चा है, एग्जाम्पल के तौर पर समझें 10 किलोग्राम का, तो उसे 10 मिलीग्राम promethazine syrup दी जाएगी। मतलब एक जो टीस्पून होता है उसमें 4 से 5 एम एल होता है, उसमें जो promethazine syrup रहती है 5 मिलीग्राम रहती है, तो उस बच्चे को 2 टीस्पून promethazine syrup दी जाएगी। इस तरह से जो डोज है डॉक्टर कैलकुलेट करके बताते हैं। किसी भी दवा की जो डोज है डॉक्टर के बताए अनुसार या बच्चे को दें, ऐसा नहीं कि मेरा वीडियो देख के आप बच्चों को डोज दे दें। मैं सिर्फ थोड़ी सी कैलकुलेशन का आपको एक आधार बता रहा हूँ जिससे आप बच्चों को सही डोज दे सकें। और बच्चे को जो एलर्जी का प्रॉब्लम रहती है, स्किन पर एलर्जी हो जाती है, तो उस समय सिंगल टी स्पून 2 साल से लगाकर 5 साल के बच्चे को दे दी जाती है और उससे ठीक हो जाता है। आवश्यकता पड़ने पर इसको दिन में 2 बार या दिन में 3 बार भी दिया जा सकता है। और मोशन सिकनेस जो कि व्हीकल में जाने पर बच्चे को नोजिया वोमिटिंग होती है, उसके लिए मैं आपको प्रॉपर डोज बता दूं। इसमें बहुत ही ज़्यादा जिस बच्चे को प्रॉब्लम होती है उसे ट्रेवलिंग शुरू करने के 24 आवर पहले promethazine syrup उसके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग दी जाती है और ट्रेवलिंग शुरू करने के 1 घंटे पहले अगेन उसको रिपीट किया जाता है, जिससे कि उसको 4 से 6 घंटे तक वोमिटिंग नहीं होती है और इससे ज़्यादा लंबी यात्रा है उसको आपको वापस से डोज रिपीट करनी पड़ेगी। इस तरह से जो मोशन सिकनेस है इसमें ये दवा दी जाती है। और जो जब भी आप ये दवा बच्चे को देंगे तो आप विशेष तौर से एक चीज़ ध्यान रखें, बच्चे को थोड़ा बहुत सडेशन होगा, उसको नींद आएगी, तो इस चीज़ से आप बिल्कुल नहीं घबराएं। बहुत ही ज़्यादा अगर उसको नींद आए, 4 5 6 घंटे से ज़्यादा नींद आए, तो आप ज़रूर से एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। ये सभी आप बातें आपको ध्यान रखनी है। और एक विशेष बात, इस दवा को आप खाने के पहले तथा खाने के बाद दोनों ही समय में ले सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो ये सभी बातें आप विशेष तौर से ध्यान रखें। और इसी के साथ मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन promethazine syrup, जिसे हम Phenergan syrup के नाम से जानते हैं, बता दी है। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी नई जानकारी मिली होगी और आपके काफ़ी डाउट क्लियर हो गए होंगे और आपको वीडियो ज़रूर से पसंद आया होगा। और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर से इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर जो उसे सब्सक्राइब करें और जो पास में बेल आइकन है इसे दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, सभी मेरे वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित दादी के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.